हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगा कि आप लोग बहुत अच्छे हैं। तो मैं गजेंद्र शर्मा एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं CUET Adda247 के ऊपर। बात करने वाले हैं साइंस डोमेन CUET 2025 के लिए कि सर इसका सिलेबस क्या होता है, exam pattern, best subject combination क्या होता है, कट ऑफ कितनी जाती है, साथ ही साथ सबसे बड़ी बात कि किस तरीके से हमें प्रिपरेशन करनी है, कहां से करनी है, क्या रिसोर्सेज हैं इसके, जिससे हम सभी का जो ड्रीम यूनिवर्सिटी का सपना है उसको हम लोग पूरा कर पाए। तो चलिए शुरू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं और ये जितने भी सवाल हैं आप सभी के उन सभी को दूर करते हैं। सबसे पहले आप सभी को पता होना चाहिए कि सर सीयूईटी क्या होता है। अगर मैं सीयूईटी की बात करता हूं तो CUET basically common university entrance test है, जिसके द्वारा आप सभी को एक इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलती है देश की टॉप यूनिवर्सिटीज के अंदर एडमिशन लेने के लिए। एक एग्जाम आप सभी का लगता है, उस एग्जाम को आप सभी को क्रैक करना है। उसके बाद में आप सभी अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटी है उसकी काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है उसके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं और देन आप लोगों का जो एडमिशन है वो उसके अंदर होता है। अब यहां पे बात करते हैं कि सर इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होती है। तो बेसिकली बेटा इसका कोई एज लिमिट नहीं होता है। यहां पे आप सभी का क्लास ट्वेल्थ पास और या आप लोग क्लास ट्वेल्थ के अंदर है तो भी इस एग्जाम के अंदर अपीयर हो सकते हैं। क्लास ट्वेल्थ के इक्विवेलेंट अगर आप लोगों ने कोई और चीज कर रखी है तो भी वो आप लोग के लिए यहां पे वैलिड है। बात करते हैं यहां पे मोड की, तो आप सभी को पता है CUET 2024 के अंदर पहली बार ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड्स के अंदर कंडक्ट कराया गया था। हो सकता है 2025 के अंदर ये ऑनलाइन के अंदर हो या फिर ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड्स के अंदर कंडक्ट कराया जाए। अगर मैं मीडियम की बात करता हूं तो जितनी लैंग्वेजेस आप सभी को यहां पे दे रखी हैं उतनी मीडियम के अंदर आप सभी को ये क्वेश्चन पेपर है वो प्रोवाइड किए जाते हैं। बेसिकली आप सभी जब फॉर्म फिल करते हो तो उस दौरान आप सभी को वहां पे जब पेपर सेलेक्ट कर रहे हो तो उसी के सामने आप लोगों को इसका मीडियम चूज करने का मौका मिलता है। आप चाहे हिंदी, इंग्लिश, जिस भी रीजनल लैंग्वेज के अंदर या फिर जिस भी लैंग्वेज के अंदर लेना चाहते हैं वहां पे आप लोग सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे आप सभी के सामने जब पेपर ओपन होगा तो उसी लैंग्वेज के अंदर ओपन होगा जब आप लोग एग्जाम देंगे। यहां पे बात कर लेते हैं कि सर इसके अंदर तीन सेक्शंस बेसिकली आप सभी के होते हैं। पहला आप सभी का लैंग्वेज सेक्शन होता है जिसके अंदर आप लोगों के दो सब सेक्शंस होते हैं। पहला आप लोगों का लोकल लैंग्वेजेस है इंडिया की जिसके अंदर तेरह लैंग्वेजेस होती हैं, और सेकंड जो होता है वन बी, इसके अंदर ट्वेंटी लैंग्वेजेस हैं। अगर इनके अंदर मैं बात करूं तो पचास में से चालीस क्वेश्चंस करने के लिए आप लोगों को फोर्टी फाइव मिनट्स मिलती है। अगर मैं यहां पे बात करता हूं सेक्शन टू जो आप लोगों का होता है डोमेन स्पेसिफिक, अब इसके अंदर टोटल 27 प्लस टू आप सभी का हो गया बेटा, यानी कि टोटल 29 डोमेन आप सभी के हो गए, जिसमें से 23 डोमेन्स हैं, उनमें 50 में से 40 क्वेश्चंस करने के लिए आप सभी को 45 मिनट्स का टाइम प्रोवाइड किया जाता है, यानी कि हर एक सब्जेक्ट के लिए 45 मिनट्स आप सभी को मिलने वाले हैं। और इसके अलावा जो छह सब्जेक्ट्स हैं जो डोमेन स्पेसिफिक हैं, जो कौन से हैं, जो कैलकुलेटिव होते हैं, जैसे आप लोग का accountancy, chemistry, computer, economics, math और फिजिक्स है, तो इनमें 50 में से 40 क्वेश्चन करने के लिए आप सभी को एक घंटे का टाइम प्रोवाइड किया जाता है। यहां पे अगर मैं थर्ड सेक्शन की बात करता हूं तो जनरल टेस्ट होता है जिसके अंदर आप लोग का GK and current affair, quants, reasoning, ये सारा आप सभी का होता है, जिसमें यहां पे 60 में से 50 क्वेश्चंस करने के लिए 60 मिनट आप सभी को प्रोवाइड किए जाते हैं। तो ये बेसिकली क्या है, इसका स्कीम है एग्जामिनेशन की। अगर मैं बात करूं यहां पे आप लोगों की लैंग्वेजेस यहां पे गिवन है जिनमें से आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो जो भी लैंग्वेज आप सभी को लेनी है। साथ ही साथ अगर मैं साइंस का स्टूडेंट हूं तो उससे पहले मैं आप सभी को बता देता हूं कि अगर आप लोग तैयारी बेहतर तरीके से करना चाहते हो, तगड़े लेवल पे करना चाहते हो, तो आप सभी हमारे साथ जुड़ सकते हो हमारे प्रीमियम बैचेस के अंदर, क्योंकि सबसे ज्यादा सिलेक्शन देने वाली ये आप लोगों की फैकल्टीज की टीम है, तो आप लोग इसके साथ जुड़िए और अपनी तैयारी उसको जबरदस्त तरीके से करिए कि सर अब तो सिलेक्शन लेना है। वहां पे आप लोग जब जाओगे तो कूपन कोड लगाना है वाई फोर एट फाइव, इसके द्वारा आप लोग मैक्सिमम डिस्काउंट पा सकते हो। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पे आप सभी को डोमेन्स दे रखे हैं, तो आप लोग अगर साइंस के स्टूडेंट है, बेसिकली आप लोगों के फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होगा या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होगा, इसके अलावा अगर कोई एडिशनल सब्जेक्ट है तो उन सभी को आप लोग ले सकते हो। बट याद रखिएगा, आपको मैं एक एडवाइस दूंगा, वो ये है कि जो भी सब्जेक्ट आप लोग चूज कर रहे हो वो क्लास ट्वेल्थ के अंदर आप सभी ने पढ़े हो। अदरवाइज आप लोग जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, बीएचयू का है, उन सबसे बाहर हो जाते हो। मान लीजिए कि अगर कोई, मैं बोलता हूँ साइंस का स्टूडेंट है, वो हिस्ट्री पॉलिटी का पेपर देके आ रहा है, तो वो फिर उस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से बाहर हो जाएगा। तो मतलब जो आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ के अंदर पढ़े, मान लीजिए आपने आ, हिंदी लैंग्वेज पढ़ी है या फिर इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ी है, वो आपने ले लिया। उसके अलावा आप लोगों ने क्या ले लिया बेटा, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ ले लिया या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी जो भी आपके पास है वो ले लिया। इसके अलावा आप लोग जनरल टेस्ट ले लीजिए, जिससे क्या होगा कि आप लोग मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज के लिए एलिजिबल हो जाओगे। अगर आप लोग बेटा कम लेते हो, मान लीजिए आप लोगों ने एक लैंग्वेज और एक डोमेन लिया, तो उससे बेटा जो यूनिवर्सिटीज इससे एडमिशन ले रही है उससे आप लोग जा सकते हो। अदरवाइज आप लोग दिल्ली यूनिवर्सिटी है, बीएचयू है, इसके अलावा एयू है, इन यूनिवर्सिटी से बाहर हो जाते हो। तो इन सभी को अगर आप लोगों को मैक्सिमाइज करना है, इन सभी के अंदर अगर एडमिशन लेना है, तो उसके लिए आप सभी को यहाँ पे एक लैंग्वेज प्लस तीन डोमेन प्लस एक जीटी लेके चलना है। आगे मैं आपको और चीजें बताने वाला हूं, तो उससे आपको समझ में आ जाएगा। यहां पे ये हुआ। इसके अलावा अगर आप लोग सिलेबस की बात करते हैं तो इसके लिए आप लोगों को जो सीयूटी की ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर जाना है। वहीं पे देखो home, information bulletin, important download, universities और फिर सिलेबस लिखा हुआ है। तो इस सिलेबस के अंदर आप लोग जाओगे तो वहां पे आप लोग अपना जो फिजिक्स का सिलेबस है इसको यहां से देख सकते हो, केमिस्ट्री का है, बायोलॉजी का है, जो भी सिलेबस है वो सारे के सारे यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। अब कैसे जाना है ये देखिए, सबसे पहले आप सभी को क्या करना है, यहां पे जाना है, यहां पे टाइप करना है बेटा, यहां पे क्या करना है, टाइप करना है। देखो मैं एक बार यहां पे ले आता हूं इसको, यहां से हम लोग इसको ले लेते हैं, ठीक है जी। यहां से पूरा मैंने हटा दिया है, तो यहां पे हम लोग आते हैं, अब सीयूटी की बात करते हैं, ठीक है जी। चलिए इसको हटा ही देते हैं पूरा, या फिर हम लोग यहाँ पे टाइप कर लेते हैं सीयूटी, ठीक है। तो सीयूटी पे गए, यहाँ पे ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके ऊपर जाना है। जैसे आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे देखो आप सभी का ये आ गया, ये रहा सिलेबस। सिलेबस पर आप लोग क्लिक करोगे तो जो भी आप लोगों का सिलेबस रिक्वायर्ड है वो आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर पाओगे। जैसे फिजिक्स का है तो ये फिजिक्स का आप सभी को मिल जाएगा, इसमें ऊपर स्कीम के बारे में लिखा भी हुआ है सारी चीजें। तो देखो यहाँ पे ये टाइम लिखा हुआ है, देखो क्या लिखा हुआ है, आप लोगों को पचास में से चालीस क्वेश्चन करना है, तो वो सारी चीजें यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएंगी। तो इसी तरीके से आप लोग और अपना जो भी सिलेबस है, यानी कि जो भी सब्जेक्ट्स हैं उनका आप लोग वहां से डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे बात करता हूं तो उसको समझिएगा वो क्या है। यहां पे सबसे पहले देखिए, आप लोग अगर आते हो तो सब्जेक्ट मैक्सिमम कितने चूज कर सकते हो बेटा, दो हज़ार बाईस के अंदर आप लोग नौ चूज कर सकते थे, दो हज़ार तेईस के अंदर दस, दो हज़ार चौबीस के अंदर ये सब्जेक्ट छह हो गए। और अगर आप लोग दो हज़ार पच्चीस के अंदर बैठेंगे तो यहां पे मैं बोलूंगा कि अभी तक जो सिनेरियो उसके अकॉर्डिंग छह सब्जेक्ट आप लोग मैक्सिमम ले सकते हो, जिसके अंदर आप लोग डोमेन, लैंग्वेज, जीटी जो भी आप लोगों का कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हो वो आप लोग ले सकते हो, मैक्सिमम छह है। आगे अगर हम लोग जाते हैं तो मैं यहाँ पे बात करता हूं बेटा कि आप लोगों को मार्किंग स्कीम क्या होती है। तो देखो आप लोग जब करेक्ट आंसर देते हो तो उसके लिए आप लोगों को पाँच मार्क्स मिलते हैं। अगर आप लोग गलत करते हो तो माइनस वन की नेगेटिव मार्किंग होती है। अगर आप लोगों ने उसको टिक मार्क नहीं किया, ना ही आप लोगों ने उसको मार्क किया, अनरीड छोड़ दिया, तो उस केस में आपको ज़ीरो मिलेगा। और इसके अलावा अगर मान लीजिए कभी किसी क्वेश्चन के अंदर मोर देन वन ऑप्शन अगर सही पाए जाते हैं तो उस केस में जो भी आप लोगों ने आंसर सही किया है उस केस में आप लोगों को पाँच मार्क्स मिलेंगे। या फिर आप लोग मान लीजिए कि वो क्वेश्चन है उसको ड्रॉप, अगर मान लीजिए उसके सारे ऑप्शन सही हैं तो भी प्लस फाइव मिलेगा जिन्होंने उसको अटेम्प्ट किया है, ठीक है जी। और उसके अलावा यहाँ पे अगर राइट किया तो भी फाइव मार्क्स मिलेंगे। अब यहाँ पे अगर मान लीजिए कि एक भी ऑप्शन है वो उसके अंदर करेक्ट पाया नहीं जाता या जो क्वेश्चन है उसको ड्रॉप कर दिया जाता है, तो उस केस के अंदर वो वो जो स्टूडेंट है जिन्होंने उसको अटेम्प्ट किया तो उन सभी को क्या मिलने वाले हैं, फाइव मार्क्स मिलने वाले हैं। यानी कि बेसिकली ये मान के चलो कि अगर दो ऑप्शन सही है तो भी अटेम्प्ट किया है उन दोनों में से, तो वही आप लोगों का आंसर, अगर जो राइट आंसर है मान लीजिए बी और डी है तो बी और डी जिसने सेलेक्ट किया उसको पाँच मिल जाएँगे। या फिर कोई जो क्वेश्चन है उसके सारे ऑप्शन सही है तो भी पाँच आपको सबको मिलने वाले हैं, लेकिन जिसने अटेम्प्ट किए हैं। इसके अलावा मान लीजिए कोई क्वेश्चन है वो ड्रॉप हो गया, ड्रॉप का मतलब क्या हुआ कि हो सकता है कि चार ऑप्शन में से कोई आंसर उसका नहीं है, या फिर आप लोग मान लीजिए कि गलत ही क्वेश्चन है तो उस केस में जिन्होंने उसको अटेम्प्ट किया है उन सभी को यहाँ पे फाइव मार्क्स मिलने वाले हैं। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है then all the candidate who have attempt the dropped questions will give five marks, यानी कि अगर आपने छोड़ दिया है तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। इसके अलावा अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं बेटा डीयू के सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की, तो सबसे बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बता रहा हूं। अगर आप लोग साइंस के लिए जाना चाहते हो, स्पेसिफिकली साइंस, तो आप लोगों को एक लैंग्वेज लेना है, तीन डोमेन लेना है। अगर आप लोग चाहते हो कि भैया मैं एयू वगैरह जितनी और यूनिवर्सिटीज हैं उनको भी टारगेट कर जाऊँ, तो आप लोगों को यहाँ पे एक जीटी और ले लेना है, ठीक है, जीटी और ले लेना है। अदरवाइज आपको पता होना चाहिए अगर आप लोग सिर्फ और सिर्फ दिल्ली यूनिवर्सिटी को टारगेट करते हो तो एक लैंग्वेज प्लस तीन डोमेन पे आपका काम हो जाएगा। अगर आप लोग सिर्फ मैथ ऑनर्स के लिए जाते हो या फिर आप लोग इसके अलावा स्टैटिक्स ऑनर्स के लिए जाते हो, कंप्यूटर साइंस के लिए जाओगे, तो इस केस में आप लोगों का लैंग्वेज प्लस तीन डोमेन है, इन सभी के मार्क्स जुड़ने वाले हैं, वन लैंग्वेज प्लस थ्री डोमेन का। और अगर इसके अलावा जो और बचा हुआ है जैसे केमिस्ट्री ऑनर्स, फिजिक्स ऑनर्स है, तो इन सभी में आपको पता होना चाहिए लैंग्वेज के अंदर थर्टी परसेंट स्कोर मिनिमम होना चाहिए। अगर इससे कम होगा तो फिर आप लोग उस कोर्स के लिए एलिजिबल नहीं होगे। तो थर्टी परसेंट से ज्यादा आप सभी के मार्क्स आने चाहिए लैंग्वेज के अंदर। और इसके अलावा तीन डोमेन आप सभी के पास होना चाहिए, यानी कि बेसिकली आपकी जो मार्किंग होगी वो कितने में से होती है, छह सौ में से आप सभी की मार्किंग होने वाली है। तो बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या हुआ, एक लैंग्वेज ले लीजिए, तीन डोमेन ले लीजिए, और इसके अलावा अगर किसी और यूनिवर्सिटी को टारगेट कर रहे हो तो जीटी भी ले लो, जिससे क्या होगा कि आप लोग मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज को टारगेट कर जाओगे बेटा। लेकिन कंडीशन क्या है ये याद रखिएगा, जो भी ये लैंग्वेज और डोमेन ले रहे हो ये आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ के अंदर क्या किया हो बेटा, पढ़े होने चाहिए। जो पढ़े हुए हैं तो ही आप लोग लीजिएगा, अदरवाइज आप लोग फंस जाओगे। क्यों? क्योंकि सर दिल्ली यूनिवर्सिटी का सख्त ये आदेश है कि भैया जिन सब्जेक्ट्स को आप लोगों ने यहाँ पे सेलेक्ट किया है सीयूटी के अंदर, वो आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ के अंदर पढ़े हुए होने चाहिए। यहाँ पे अगर जीटी अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो भी आप लोग ले सकते हो, क्योंकि जीटी के लिए उन्होंने कोई रूल नहीं है, बस सब्जेक्ट जो डोमेन है और उसके अलावा लैंग्वेज है उसके लिए वहाँ पे क्या कर रखा है उन्होंने रूल्स बना रखे हैं। अगर यहाँ पे बेस्ट स्कोर की बात करूँ, जो सेफ स्कोर है, अगर आप लोग आठ सौ में से हैं, आठ सौ का मतलब क्या हुआ, जैसे मैथ्स ले रखा है, या मैथ्स आपने सेलेक्ट किया, कंप्यूटर साइंस अगर आप लोग लेना चाहते हो, स्टैट्स लेना चाहते हो, तो उस केस में आपको पता होना चाहिए 700 प्लस पे आप लोगों को जर्नल मिल जाता है, साढ़े छह सौ प्लस पे आपको साउथ कैंपस मिल जाएगा और ऑफ कैंपस की बात बात करूँगा तो साढ़े चार सौ प्लस में मिल जाएगा। लेकिन अगर आप लोग केमिस्ट्री ऑनर्स, फिजिक्स ऑनर्स और इसके अलावा जूलॉजी ऑनर्स, बोटनी ऑनर्स इनके लिए जा रहे हो तो उस केस में आपको पता होना चाहिए कि इंग्लिश आप लोगों का क्वालिफाइंग नेचर का होता है, यानी कि सिर्फ थर्टी परसेंट से ज्यादा अगर आप लोगों ने स्कोर कर लिया है तो इंग्लिश आपका क्वालिफाइंग हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। बाकी जो तीन डोमेन आपके बचे हुए हैं उन सभी में आप लोगों का मार्क्स कैलकुलेट होंगे। तो अगर आप लोग 600 में से बात करोगे तो अगर आप लोग सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ कैंपस के लिए जा रहे हो तो 420 प्लस होना चाहिए, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूं। अगर 330 प्लस होना चाहिए साउथ कैंपस के लिए और ऑफ कैंपस के लिए 250 प्लस आप सभी का स्कोर होना चाहिए। ये मैंने आप सभी को समझा दिया। बेसिकली आपको याद रखना है कि यहां पे हो सकता है कि यार देखो उस टाइम पे आपका पेपर थोड़ा हार्ड आ जाए तो ये आप लोगों की कट ऑफ है वो साढ़े छह सौ पे भी चली जाए। लेकिन मेरे भाई मैं एक चीज बता रहा हूं आप सभी को, मैं आपको यहां पे मैक्सिमम चीज लेके चल रहा हूं कि भैया मैक्सिमम केस में आप लोगों को ये लेके चलना है, जिससे क्या होगा कि जो मिनिमम है वो तो अपने आप ही अचीव हो जाएगा अगर आप लोग मैक्सिमम को लेके चलते हो तो। चलिए आगे चलते हैं। आगे अगर हम लोग जाते हैं तो अब बात करते हैं बीएचयू के लिए सब्जेक्ट कॉम्बिनेशंस की। तो बेटा बीएचयू के अंदर अगर आप लोग साइंस के कोर्सेज को करना चाहते हो तो उस केस के अंदर सबसे पहले आप लोगों के सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या बनेंगे। अगर आप लोग मैथ्स ग्रुप में जाना चाहते हो तो उसके लिए देखो आपको यहां पे सिर्फ तीन डोमेन की रिक्वायरमेंट होगी। यानी कि अगर आप लोग जैसे डीयू को टारगेट कर रहे थे, मैंने आपको सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या बताया, एक लैंग्वेज प्लस तीन डोमेन एक जीटी ले लो। तो भैया देखो अगर तुमने डोमेन तीन लिए हैं तो तुम लोग एलिजिबल हो किसके लिए, बीएचयू के अंदर। यहां पे तीन डोमेन्स के थ्रू यानी कि 600 में से आपकी कैलकुलेट होगा। और यहां पे देखो लिखा हुआ है ना, score of the domain specific test, final score merit score of domain test, यानी कि सिर्फ तीन जो डोमेन है इनके स्कोर के बेसिस पर आप सभी को एडमिशन मिलता है। अगर आप लोग बायोलॉजी ग्रुप के अंदर जाते हो तो, तो आपके पास बायो होना जरूरी है तीन में से, ठीक है। अगर यहां पे बात करते हो, अगर आप लोग एग्रीकल्चर ग्रुप के अंदर जाते हो तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी है या बायोलॉजी केमिस्ट्री एग्रीकल्चर है तो भी आपका काम हो जाएगा। ये आपके पास होना चाहिए सब्जेक्ट जब आप सीयूईटी का पेपर दे रहे हो। इसके अलावा अगर आगे जाते हो तो यहां पे अगर बीटेक इन डेयरी टेक्नोलॉजी करना चाहते हो तो फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ आपके पास होना चाहिए, ठीक है जी। और इसके अलावा अगर आप लोग फूड टेक्नोलॉजी के अंदर बीटेक करना चाहते हो तो केमिस्ट्री मैथ फिजिक्स आप सभी के पास होना चाहिए। और एक और चीज मैं आप सभी को बताना भूल गया था, वो है कि अगर आप लोग बीटेक करना चाहते हो दिल्ली यूनिवर्सिटी से तो उसके लिए आप सभी के पास एक लैंग्वेज एक मैथ प्लस आपका जर्नल टेस्ट होना जरूरी है। तो आप लोग यहां पे लिख लीजिएगा कि अगर आप लोग सिर्फ बीटेक के लिए जाना चाहते हो, अगर आप लोग बीटेक के लिए जाना चाहते हो तो बीटेक के लिए क्या होगा, एक लैंग्वेज प्लस में एक मैथ डोमेन जो है वो आप लोगों का मैथ डोमेन है ये, और प्लस जीटी। तो आप लोग ये है कि अगर ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अगर आप लोग ले रहे हो तो मैक्सिमम कोर्सेज के लिए आप लोग एलिजिबल हो जाते हो। चलिए आगे आइए। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ बेस्ट स्कोर की, स्कोर सेफ स्कोर की अगर हम लोग बात करते हैं, मैंने आपको सारा समझा दिया है। तो इसके अलावा आप देखिए, अगर आप लोग यहाँ पे बात कर रहा हूं मैं बीएससी ऑनर्स मैथ्स के लिए आप लोग जाना चाहते हो, यानी कि मैथ्स ग्रुप के लिए, तो उस केस में आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे अगर आप लोग जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो 335 प्लस स्कोर होना चाहिए, और अगर एमएमवी यानी कि महिला महाविद्यालय में जाना चाहते हो तो 325 का स्कोर होना चाहिए। बाकी आप लोगों का कैटेगरी वाइज यहां पे आपको प्रोवाइडेड है। अगर आप लोग बीएससी ऑनर्स करना चाहते हो बायो ग्रुप के अंदर तो उस केस में जनरल के लिए तीन प्लस होना चाहिए, 355 प्लस आप लोगों का एमएमवी में होना चाहिए। एफएमसी के अंदर आप लोगों का बॉयज और गर्ल्स दोनों है, एमएमवी के अंदर सिर्फ महिला महाविद्यालय है तो उसके अंदर आप सभी का क्या है, गर्ल्स का है। तो ये आपको कट ऑफ के बारे में बता दिया है। अगर मैं एग्रीकल्चर की बात करता हूं तो उस केस के अंदर आप लोग जनरल कैंडिडेट हो तो 470 प्लस होना चाहिए और 455 प्लस आपका आरजीएससी के लिए होना चाहिए, यानी कि राजीव गांधी साउथ कैंपस है जो मिर्जापुर के अंदर आप सभी का है। तो ये आप लोगों का कट ऑफ मार्क्स है जिनको आपके बारे में पता होना चाहिए। मैंने देखो कैटेगरी वाइज मिनिमम इतना बता दिया, इससे ज्यादा ही आप लोगों को लेकर चलना है यार, क्योंकि देखो मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज को टारगेट करना है। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूं सबसे बड़ी बात कि सर हम लोग कहां कहां से पढ़ सकते हैं, तो उसके लिए आप लोग बेटा एनसीईआरटी है उसको आप लोगों को पढ़ना है, क्योंकि केमिस्ट्री के अंदर तो भैया सीधे सीधे एनसीईआरटी से सवाल उठ के आ जाते हैं, बायो के अंदर भी केमिस्ट्री से उठ के आ जाते हैं। एनसीईआरटी एग्जाम्पलर्स हैं, फिजिक्स और मैथ्स के अंदर तो वो वहां से सवाल आ जाते हैं, और रेफरेंस बुक है, क्योंकि कई बार आप लोगों को पता होना चाहिए कि सवाल जो होता है ना बुक से उठ के नहीं आता है, रेफरेंस बुक्स हैं उनके अंदर जो कॉन्सेप्ट होता है उससे भी आ जाता है। तो उसके लिए आप लोग, मैं सिंपल बोलूंगा कि अड्डा 24/7 की बुक्स हैं वो भी एग्जाम ओरिएंटेड है, CUET exam ओरिएंटेड, तो आप लोग उनको भी पढ़ सकते हो, जिससे आप सभी को सारी चीजें समझ में आ जाए। अगर मैं यहां पे एक और चीज बोलना चाहूंगा वो ये है कि बेटा अब आप चाहते हो कि सर एक बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बता दीजिए जिसके द्वारा हम लोग मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज को टारगेट कर जाएं, तो उस केस में आप लोग ये मान के चलिए आप लोगों को एक लैंग्वेज लेनी है, ठीक है जी। और लैंग्वेज कौन सी है बेटा, चाहे हिंदी हो और चाहे इंग्लिश हो, ठीक है जी, वो दोनों चलेगा। लेकिन मैं तो ये कहूंगा प्रेफरेंस अपनी इंग्लिश पे ही रखिएगा, क्योंकि इससे फिर आप लोग जेएनयू के लिए भी एलिजिबल हो जाते हो अगर आप लोग जीटी लेके चल रहे हो तो। इसके अलावा तीन डोमेन आप लोग उठा लीजिए, ठीक है जी, डोमेन्स आप लोग उठा लीजिए और एक जीटी आप लोग ले लीजिए, जिससे क्या होगा कि आप लोग मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज को क्या कर जाओगे टारगेट, जो जितनी भी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं उन सभी को टारगेट कर जाओगे। जैसे मैंने डीयू बीएचयू बताया, एयू को भी टारगेट कर जाओगे, जेएनयू को भी कर जाओगे, जामिया के अंदर भी चले जाओगे, क्योंकि वहां पे एक सब्जेक्ट से भी काम हो जाता है। तो इस तरीके से आप लोग मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज को टारगेट कर जाओगे। इसके अलावा मैं आप सभी को बोलना चाहूंगा वो ये है कि बेटा अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हो जबरदस्त तरीके से तो आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हो अपनी तैयारी करने के लिए using the code Y four eight five. ये जो है ये आप लोगों के भाई का कोड है, इसको लगा के आप लोग महापैक्स हैं और लेटेस्ट बैचेस हैं उनके अंदर आप लोग क्या कर सकते हो, एनरोल कर सकते हो। तो कैसे एनरोल करना है वो भी बताने वाला हूं। इसके अलावा कोई डाउट है, कोई परेशानी है, कोई दिक्कत है तो Gajendra dot Kumar at the rate Adda twenty four seven dot com पर आप लोग मुझे मेल कर दीजिएगा। इसके अलावा आप लोग फिजिक्स बाय गजेंद्र सर एक कम्युनिटी ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आप सभी को हर चीज मिल जाती है, नोट्स भी मिलते हैं, अपडेट से रिलेटेड सारी चीजें वहां पे आपको प्रोवाइडेड हो जाती हैं, ठीक है बेटा जी। और इसके अलावा आप लोग अड्डा 24/7 की ऐप है उसको डाउनलोड कर लीजिए। अब यहाँ पे आप लोगों को ज्वाइन कैसे करना है वो भी मैं आप सभी को बता देता हूं। तो सबसे पहले देखिए आपको क्या करना है, अड्डा 24/7 सर्च करना है। अड्डा 24/7 सर्च करने के बाद में पहले लिंक पे क्लिक करना है, इसके बाद में ऑल कोर्सेज पे आना है। ऑल कोर्सेज पे जैसे ही बेटा आओगे तो यूजी एंड पीजी के ऊपर जाना है। यहाँ पे देखो CUET ug पे क्लिक किया। अब महापैक है तो मैं तो ये बोलूंगा कि आप लोग महापैक लीजिएगा। महापैक से ये बेनिफिट है बेटा कि एक बार आप लोगों ने सब्सक्रिप्शन ले लिया तो उसके बाद में आप लोगों को अलग से कुछ लेने की जरूरत नहीं है।
यहाँ पे पूरे एक साल तक आप सभी को सारी चीजें, जितने भी बैचेज आएंगे वो भी आपको मिलेंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, वो सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, चले जाना है। तो देखो ये रहा साइंस का विद बुक है, ये है, और विदाउट बुक ये है। तो आप जो भी चाहो वो ले सकते हो। यहाँ पे मान लीजिए साइंस का लिया है बिना बुक के, तो बाय नाउ पे जाना है, एंटर करना है कूपन कोड कौन सा है बेटा, वाई फोर एट फाइव, जो आपके भाई का कोड है, गजेंद्र सर का कोड है। तो देखो ये रहा, यहाँ पे आप लोग जाओगे वाई फोर एट फाइव लगाते ही आप सभी को ये लगभग साढ़े बारह हजार का मिल जाएगा। एक चौदह मंथ की इसकी वैलिडिटी आप सभी की वाई फोर एट फाइव लगा के आप लोग एनरोल कर सकते हो। साथ ही साथ एक और चीज बोलूंगा बेटा, देखो अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है अगर मैं सीयूईटी की बात करता हूं। क्यों? उसके पीछे का रीजन ये है कि यहाँ पे सारे जो टीम है वो एक्सपीरियंस टीम है, जिन्होंने आप सभी के लिए ऑलरेडी तीन साल से मेहनत की है, तीन साल से बच्चों को उनकी ड्रीम यूनिवर्सिटी के अंदर पहुंचाया है। तो इससे बेस्ट टीम आप सभी के लिए कोई नहीं हो सकती है। तो Y four eight five coupon code लगा के आप लोग एनरोल करिए और आज से ही तैयारी को स्टार्ट कर दीजिए। Thank you and bye to all, God bless you. इसके अलावा फिर भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइएगा। Thank you and bye to all, God bless you.